हम सबसे सुंदर ग्रह पर निवास करते हैं, जो हरियाली से युक्त बेहद ही सुंदर और आकर्षक है। हमारी पृथ्वी के जन्म से लेकर अब तक कुदरत ने इंसानों का बहुत साथ दिया है। पीने के पानी से लेकर खाने तक के वे सभी जरूरी संसाधन कुदरत हमें उपलब्ध कराती आई है, जिनकी इंसानों को बहुत आवश्यकता होती है। कुदरत कहे या प्रकृति, इससे बड़ा कलाकार कोई भी नहीं है और इस बात को दुनिया के प्रत्येक व्यक्ति और वैज्ञानिक अच्छे से मानते आए हैं। वहीं समुद्र हमारी प्रकृति का बहुत बड़ा हिस्सा है। इसके बिना पृथ्वी की कल्पना करना शायद संभव ही नहीं है। लेकिन शायद आपको मालूम ना हो कि जितना यह गहरा होता है उतने ही गहरे इसके रहस्य भी हैं। हमारे विज्ञान ने पिछले सौ सालों में समुद्र की अधिकतम गहराइयों को मापा है और उन गहराइयों में हमें एक से बढ़कर एक अजीब और विचित्र जानवर देखने को मिले हैं, जिनमें कुछ का आकार बेहद ही छोटा होता है तो कुछ जानवर इतने बड़े आकार के देखने को मिले हैं जिनकी इंसानों ने कभी कल्पना भी नहीं की थी। वह घटना वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस की है, जब इंसानों ने छह मीटर वाली दुनिया की सबसे लंबी ग्रेट व्हाइट शार्क को पहली बार देखा था, जिसके शरीर की लंबाई को देख दुनिया के प्रत्येक वैज्ञानिक आश्चर्यचकित रह गए थे। लेकिन आज हम आपको एक मेगालोडोन नाम की शार्क मछली के रहस्य से रूबरू करवाने जा रहे हैं, जिसके शरीर की लंबाई ग्रेट व्हाइट शार्क से भी तीन गुना ज्यादा हुआ करती थी, जो आज केवल एक अनसुलझा रहस्य भर बनकर रह गई है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अक्षय और स्वागत है आपका प्लेनेट अर्थ के एक और रहस्यमयी वीडियो में। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे आगे आने वाले ऐसे ही और रहस्यमयी वीडियोस को आसानी से देख सकें। हमारे विज्ञान ने आज समुद्र की अधिकतम गहराइयों को मापने के साधन तैयार कर लिए हैं। वहीं हम आए दिन समुद्र में रहस्यमय जीवों के पाए जाने जैसी खबरें सुनते ही रहते हैं। उनमें से कुछ जानवर अभी भी मौजूद है तो कुछ जानवरों की केवल कहानियां ही सुनने को मिलती है। वहीं वैज्ञानिक समय समय पर प्राचीन काल के अनेकों रहस्यमयी और विशालकाय जानवरों के बारे में दावा करते आए हैं, जिनके जीवाश्म के पाए जाने से उनके दावों को झुटलाया नहीं जा सकता। वैज्ञानिकों के अनुसार ऐसी ही एक विशालकाय megalodon नाम की शार्क मछली किसी समय में समुद्र पर राज किया करती थी, जिसके शरीर के आगे ग्रेट व्हाइट शार्क मछली भी छोटी ही लगती थी। यह कोई झूठा दावा भर नहीं है, क्योंकि वैज्ञानिकों को इस विशालकाय मछली के शरीर के विभिन्न अंगों के कई जीवाश्म मिले हैं, जिनसे इस विशालकाय मछली के होने की बात को झुटलाया नहीं जा सकता है। माना जाता है कि यह विशालकाय मछली आज से लगभग छब्बीस लाख साल पहले पानी में रहने वाली सबसे बड़ी और सबसे खतरनाक मछली हुआ करती थी, जो दूसरी अन्य छोटी मछलियों को खाकर ही जिंदा रहा करती थी। इस विशालकाय मछली के शरीर की लंबाई अठारह से बीस मीटर हुआ करती थी, जिससे हर कोई इस बात का अंदाजा आसानी से लगा सकता है कि यह विशालकाय मछली कितनी खतरनाक रही होगी। वहीं इस विशालकाय मछली के जबड़ों की बात करें तो इसके जबड़े की लंबाई दो मीटर हुआ करती थी, जिसमें सात से आठ इंच तक की लंबाई वाले दो सौ सत्तर नुकीले दांत हुआ करते थे, जिनकी मदद से यह किसी कठोर से कठोर जीव को भी आसानी से खा जाती थी। यह तस्वीर इसी विशालकाय मछली के एक दांत की है, जिसमें आप पास ही में रखे ग्रेट व्हाइट शार्क के दांतों से तुलना कर इस नतीजे पर पहुंच ही जाएंगे कि यह जीव कितना भयानक रहा होगा। इस विशालकाय मछली के शरीर की इतनी लंबाई की वजह से यह बात तो साफ तौर पर जाहिर होती है कि दूसरे समुद्री जीवों का इसे बच पाना मुमकिन ही नहीं था। वहीं वर्ष दो हज़ार सत्रह तक megalodon नामक इस विशालकाय मछली पर डिस्कवरी साइंस और नेशनल जियोग्राफिक जैसे कई बड़े चैनल्स ने डॉक्यूमेंट्रीज बनाई हुई है, जिनमें तो इस बात तक का दावा भी किया गया है कि यह विशालकाय जीव आज भी समुद्र की अधिकतम गहराइयों में मौजूद है। वहीं अब तक मिले उसके दांतों के आधार पर वर्ष उन्नीस सौ नौ में इस विशालकाय जीव के मुंह का यह आर्टिफिशियल नमूना बेसफर्ड डी एन ए बनाया था, जिन्होंने यह दावा किया था कि उस विशालकाय जीव का मुंह इतना बड़ा था कि उसमें तीन से चार व्यक्ति भी आसानी से आ सकते थे। ऐसा नहीं है कि इस विशालकाय megalodon के जीवित होने का दावा सिर्फ वैज्ञानिक ही करते आए हैं, बल्कि आज वर्ष दो हज़ार सत्रह तक अनेकों ऐसी घटनाएं सुनने को मिली है जिनमें ऐसा मालूम होता है कि megalodon नामक यह विशालकाय जीव आज भी मौजूद है। उनमें सबसे बड़ी घटना उन्नीस सौ अठारह में ऑस्ट्रेलिया में सुनने को मिलती है, जिसके अनुसार ऑस्ट्रेलिया के प्रकृति वैज्ञानिक डेविड स्टीव के साथ काम कर रहे मछुआरों ने ब्लोटन आइलैंड के पास तकरीबन पैंतीस मीटर लंबी शार्क मछली को देखने का दावा किया। उस मछली के इतने बड़े आकार की वजह से सभी मछुआरे इतने डर गए कि वे वहां पर काम करने से भी इनकार कर रहे थे। अब वह जीव भला क्या था जिसके इतने बड़े आकार की वजह से मछुआरे इतने डर गए थे, इस बात का कभी भी पता नहीं चल सका। लेकिन इस घटना में यह बात साफ तौर पर जाहिर होती है कि हो ना हो, लेकिन कोई जीव तो जरूर था जिसका आकार megalodon के आकार से मिलता जुलता था। इसी घटना के चलते वर्ष दो हज़ार नौ में इस क्षेत्र में हिस्ट्री चैनल ने अपनी डॉक्यूमेंट्री बनाई, जिसमें इस विशालकाय जीव को खोजने की कोशिश की गई, पर उनको इस विशालकाय जीव के मौजूद होने का कोई भी सबूत नहीं मिला। लेकिन फिर भी हिस्ट्री चैनल ने यह जरूर माना कि यह विशालकाय जीव यहाँ मौजूद हो सकता है। वहीं आगे चलकर दक्षिण अफ्रीका के कुछ मछुआरों और गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया ने भी इस विशालकाय जीव को देखे जाने के कई दावे किए, जिनमें इस विशालकाय जीव के आकार को पैंतालीस फीट के आसपास बताया था, जिसके भी कभी पक्के सबूत नहीं मिल पाए।
यही वजह है कि पुख्ता सबूत नहीं मिलने की वजह से इस दैत्याकार जीव के जीवित होने के ज़्यादातर दावों को झुटलाया गया है, लेकिन सबूत के ना मिलने की वजह से इस जीव के जीवित होने की बात को नकारा नहीं जा सकता, क्योंकि विज्ञान आज तक जिन जीवों को विलुप्त मानता आया है उन विलुप्त हुई प्रजातियों के कई जीव दुनिया भर में जीवित मिले हैं, जिससे मेगालोडोन के जीवित न होने की बात को नकारा नहीं जा सकता। हमारी दुनिया ऐसे ही विचित्र और अनसुलझे रहस्यों से भरी पड़ी है, जिनको planet earth india आपके सामने लाता रहेगा। दोस्तों, अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। साथ ही ऐसे और रहस्यमयी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। और आपको जिस प्रकार की भी वीडियो चाहिए उनके बारे में आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। लौटेंगे जल्दी नए और अद्भुत वीडियोस के साथ। धन्यवाद।